Hey friends, welcome welcome back to educational channel by Ritashu. आज हम पढ़ने वाले हैं दीपावली पर निबंध लेखन हिंदी में। अगर आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। तो दीपावली पर आइए निबंध पढ़ते हैं। सबसे पहले भूमिका। हमारे प्रत्येक पर्व का आधार आध्यात्मिक होता है। दीपावली का पर्व हमें अंधकार से प्रकाश की ओर जाने की प्रेरणा देता है। प्रकाश ज्ञान का और अंधकार अज्ञानता का प्रतीक है, इसलिए सदैव हमें अंधकार से प्रकाश की ओर जाना चाहिए। दीपावली एक ज्योति पर्व है जो अमावस्या की रात्रि को मनाया जाता है। आध्यात्मिक दृष्टि से प्रत्येक व्यक्ति के अंदर अज्ञानता की अमावस्या छाई है। उस अज्ञान रूपी अमावस्या का आवरण ज्ञान रूपी प्रकाश से दूर किया जा सकता है या दूर किया जाता है। दीपावली हमें यही संदेश देती है। तात्पर्य व स्वरूप। दीपावली शब्द दीप जमा अवली से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है दीपों की पंक्ति। इस दिन रात्रि में लोग अपने घरों को दीप दीपों की पंक्ति बनाकर सुसज्जित करते हैं। यह परंपरा आज बिजली के बल्बों द्वारा सजाने में परिवर्तित हो गई है। दीपावली का त्यौहार प्रतिवर्ष कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाया जाता है। यह समय इतना सर्वोत्तम है कि वर्षा काल समाप्त होकर शरद ऋतु का आगमन होता है। उसकी प्रथम अमावस्या को दीपावली पर्व मनाया जाता है। इसके बाद शरद की चंद्रकला प्रारंभ हो जाती है, जो प्रकृति का श्रृंगार है। दीपावली मनाने की परंपरा। दीपावली महापर्व की रात्रि को लोग लक्ष्मी पूजा करते हैं। भारतीय मान्यता के अनुसार लक्ष्मी धन की अधिष्ठानी देवी है, इसलिए इस दिन लक्ष्मी पूजा करके धन में वृद्धि होती है। व्यापारी लोग इसी दिन से अपने बही खाते प्रारंभ करते हैं। लक्ष्मी पूजा के संबंध में एक पुरानी कथा है कि इस दिन देव व दानवों द्वारा समुद्र मंथन कर चौदह रत्नों का जन्म हुआ। उसी दिन समुद्र में से लक्ष्मी का जन्म हुआ, इसलिए इस दिन लक्ष्मी पूजा करने की मान्यता है। ज्योति पर्व। दीपावली एक ज्योति पर्व है। इस दिन के लिए लोग अपने घरों को घरों की कई दिन पहले से ही साफ सफाई करना शुरू कर देते हैं। विभिन्न तरीकों से घरों को सजाते हैं। दीपावली के दिन सायंकाल को दीपकों की पंक्ति बनाकर प्रकाश से सारे घर को जगमग कर देते हैं। चहुँ ओर प्रकाश ही प्रकाश दिखाई देता है, मानो उस दिन प्रकाश अमावस्या पर विजय प्राप्त कर उसको लज्जित कर रहा हो। इस संबंध में एक प्राचीन मान्यता है कि इस दिन भगवान राम चौदह वर्ष का वनवास काटकर अपने घर वापस लौटे थे और उस दिन अमावस्या की रात्रि थी, इसलिए अयोध्या के लोगों ने राम के स्वागत में दीप जलाकर अपने अपने घरों को सुसज्जित कर दिया। तब से दीपावली का पर्व ज्योति पर्व के रूप में मनाया जाता है। इसके पूर्व यह पर्व केवल लक्ष्मी पूजा के रूप में मनाया जाता था। पर्व मनाने की प्रथा। आधुनिक युग वैज्ञानिक युग है। अब जहाँ एक ओर दीपमालाओं, बिजली के बल्बों द्वारा घर को सजाते हैं, वहीं दूसरी ओर बम, पटाखे, फुलझड़ियों का प्रयोग भी बड़े उल्लास के साथ होता है। बच्चे कई दिन पूर्व से इस पर्व की प्रतीक्षा करते हैं। वह उस दिन पटाखे चलाते हुए अत्यंत आनंद का अनुभव करते हैं। इस दिन मिठाई खरीदने व बांटने की परंपरा भी है। सारे बाज़ार में मिठाइयों की दुकानें बड़े आकर्षक ढंग से सजी होती हैं। उन पर लोगों की अपार भीड़ छाई रहती है। लोग मिठाई खरीद कर अपने मित्र व संबंधी जनों में बांटते हैं। पर्व में विकार। आधुनिक युग में पर्वों में सॉरी आधुनिक युग में पर्वों की यथार्थता से हटकर उसमें अनेक विकार पैदा हो गए हैं। लोग लक्ष्मी पूजा के नाम पर जुआ खेलते हैं। जुए खेलने से कई घर उजड़ जाते हैं। यह एक सामाजिक बुराई है। पटाखों का उपयोग करने पर कई स्थानों में आग लगने का भय रहता है। कई बच्चे पटाखों के प्रयोग से एक दूसरे के शरीर में चोट भी पहुँचा देते हैं। पर्व के उक्त विकार समाज के लिए हानिकारक हैं। उपसंहार। दीपावली का पर्व हमें ज्ञान प्राप्ति का संदेश देता है। यह एक भाईचारे, एकता व प्रेम का पर्व है। हमें दीपावली को उसकी प्राचीन परंपरा के तरीकों से ही मनाना चाहिए। प्राचीन परंपराओं को समाज से लुप्त होने से बचाना चाहिए। Thank you so much for watching friends. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Happy Diwali in advance.